दोस्तों इंडिया में जितने भी प्रीमियम Electric Scooter है सब में आपको मिलती है फिक्स बैटरी सिवाय वीडा के। वीडा में मिलता है आपको REMOVABLE BATTERY और कंपनियां फिक्स बैटरी इसलिए भी यूज करती है वो काफी सिक्योर्ड होता है और सिक्योर्ड इसलिए भी होता है क्योंकि वो उनके पास ट्राइड एंड टेस्टेड होता है, वो जैसे फिक्स करके देते हैं वैसे ही रहता है। ह्यूमन का कोई भी इंटरवेंशन नहीं होता, ना उसको डिटैच करना ना उसको अटैच करना। और जब ये सारी चीजें नहीं होती है तो बैटरी की लाइफ भी ज्यादा रहती है और उसमें आग लगना या कुछ भी माल फंक्शन होना ऐसी चीजें के जो चांसेस होते हैं काफी कम होते हैं। बट जो REMOVABLE BATTERY होती है उसमें ह्यूमन इंटरवेंशन होता है, वो डिटैच होता है, अटैच होता है और जहां पे वो प्लगिंग होता है वो एरिया भी एक समय के बाद खराब होने के चांसेस होते हैं। यानी बैटरी जहां अटैच होती है, जिस पॉइंट पे अटैच होती है, जहां से पावर जाता है मोटर को, तो उस पार्ट पे भी इश्यू हो सकता है। तो ऐसे में काफी कंपनी इस चीज को अवॉइड करती है और फिक्स बैटरी की तरफ जाती है। बट वीडा एकमात्र ऐसी Electric Scooter है मार्केट की जिसमें आपको मिलती है REMOVABLE BATTERY और ये उनके लिए काफी बेनिफिशियल है जो लोग फ्लैट में रहते हैं, जिनके इधर चार्जिंग का इशू है, उन लोग के लिए भैया वीडा एक वरदान की तरह होती है। लेकिन पूरे मार्केट में वीडा एक ऐसी गाड़ी है प्रीमियम कैटेगरी में जिसमें आपको REMOVABLE BATTERY मिलती है। बाकी जितनी भी कंपनी है, चाहे एथर हो, बजाज हो, टीवीएस हो, इवन ओला हो, किसी में भी आपको REMOVABLE BATTERY नहीं देखने को मिलती है। बट ऐसे कैसे हो सकता है कि ओला फिर ना आए मार्केट में? तो यस, ओला ने रिसेंटली एक डिजाइन को रजिस्टर्ड कराया है और ये जो डिजाइन है आपके सामने ये देख सकते हो, ये वो डिजाइन है। और ये डिजाइन के हिसाब से देखोगे और जितना भी अभी तक इंफॉर्मेशन आई है एज पर द आर्टिकल्स, काफी सारे आर्टिकल्स आ चुके हैं, ये जो Electric Scooter होगी ये REMOVABLE BATTERY के साथ होगी और ये पहले B2B के हिसाब से लाई जा रही है, यानी कमर्शियल पर्पस के हिसाब से लाई जाएगी। और ये कमर्शियल पर्पस के हिसाब से इसलिए लाया जा रहा है क्योंकि कमर्शियल में सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो है टाइमिंग। अगर फिक्स बैटरी हो और उसकी बैटरी चार्ज खत्म हो जाती है तो एक पर्टिकुलर जगह पे गाड़ी खड़ी हो जाएगी, जब तक वो चार्ज नहीं होगी तब तक गाड़ी आगे नहीं बढ़ सकती। और REMOVABLE BATTERY का यहाँ पे ही बेनिफिशियल होता है। बैटरी को रिमूव करो, उसको चार्ज पे लगाओ, जो चार्ज बैटरी है उसको लगाओ गाड़ी में, and then you good to go, यानी कंटिन्यूअस आप काम कर सकते हैं। इस कारण से B2B सर्विस में ज्यादातर जो गाड़ियां होती है वो REMOVABLE BATTERY के साथ होती है। तो कंपनी ने खासकर पूरा स्टडी किया है मार्केट में और उस हिसाब से इस गाड़ी को डिजाइन किया जा रहा है। तो डिजाइन पैटर्न इन्होंने रजिस्टर्ड किया है, उस हिसाब से देखोगे तो ये गाड़ी थोड़ी कॉम्पैक्ट की तरफ है और इसमें जो सस्पेंशन होगा वो काफी हार्डर साइड होगा क्योंकि B2B सर्विस के हिसाब से इस गाड़ी को बनाया जा रहा है। फिर आप लोग के मन में एक सवाल होगा, अगर ये REMOVABLE BATTERY वाली जो गाड़ी है ये B2B कमर्शियल यूज के हिसाब से बनाई जा रही है तो फिर हम जैसे ग्राहकों के लिए तो ये आएगी या नहीं आएगी? अगर इसकी डिमांड अगर देखने को मिलती है लोगों के बीच में तो जरूर कंपनी एक अलग अवतार में इस Electric Scooter को लॉन्च कर सकती है जिसमें REMOVABLE BATTERY हो, और ये उन लोग का पर्पस पूरा फुलफिल कर सकता है जिनके यहाँ पे चार्जिंग का इशू है। खासकर जो चार्जिंग वाले इशू वाले लोग हैं वो खासकर क्या करते हैं, लोकल गाड़ियां उठा लेते हैं, कुछ समय तक चलाते हैं, फिर उसमें बैटरी वही ड्रेन फटाफट हो जाता है, एक्सेलेरेटर दबाओ तो दो बार कम हो जाता है, एक्सेलेरेटर छोड़ दो तो दो बार बढ़ जाता है। वो सारे गाड़ियां लेनी पड़ती है और वो एक्चुअल में रिलायबल भी नहीं होती, लंबे समय तक ज्यादा काम नहीं करती। जब हाई क्वालिटी की गाड़ियां हो, अच्छी कंपनियां जो प्रीमियम गाड़ियां बनाती हो, अगर उनके पास से आप REMOVABLE BATTERY वाली electric scooter लेते हैं तो उन गाड़ियों में जो थ्रोटल रिस्पॉन्स होता है वो भी काफी अच्छा होता है, बैटरी क्वालिटी भी अच्छी होती है, खासकर वो फास्ट चार्जर को सपोर्ट भी करते हैं जो REMOVABLE BATTERIES होती है। कुछ कुछ कंपनियां हैं जो बैटरी प्रोवाइड ऐसी भी करती है जो रिमूवेबल होते हुए भी अच्छा खासा फास्ट चार्जर से चार्ज हो जाती है। ऐसे में वो गाड़ियां ज्यादा वैल्यूबल रहती है। ओला के तरफ से ये जो गाड़ी आ रही है फिलहाल तो B2B के लिए होगी, रजिस्टर्ड हुआ है, अभी तो इस पर काम भी चालू हुआ नहीं हुआ, ये तो अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट ये आ जाएगा कि रजिस्टर्ड क्या है। आने वाले समय में आपको REMOVABLE BATTERY ओला की तरफ से electric scooter जरूर देखने को मिलेगा। तो एक छोटा सा अपडेट आया तो मैंने सोचा फटाफट से आपको बताता हूं। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you so much for watching this video, bye bye.